Hello guys, stock market news for earn में आप सभी का स्वागत है। आज है सिक्सटीन ऑफ नवंबर, बात करेंगे IOCL, ONGC और CDSL के बारे में। तो दोस्तों जैसा कि हम जानते हैं ONGC के 13 नवंबर को नतीजे आ चुके हैं और दोस्तों नतीजे जो थे वो definitely year on year basis पे आपको ठीक नहीं देखने के लिए मिलेंगे, लेकिन दोस्तों क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे एक काफ़ी सही नतीजे हमको देखने के लिए मिले थे। लेकिन दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा कि किस तरीके से ये अपने टेक्निकल चार्ट पर काम कर रहा है। तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं कि एक ट्रायंगल पैटर्न बन रहा है जो कि आपको यहाँ देखने के लिए मिलेगा, यानी कि दोस्तों ऊपर एक रेजिस्टेंस है और नीचे आप देख सकते हैं दोस्तों कि इसको एक सपोर्ट मिलता है। और दोस्तों अब ये फिर से दोस्तों अपने रेजिस्टेंस के पास जा रहा है, यानी कि दोस्तों ये मैक्स टू मैक्स कहाँ तक जा सकते हैं ONGC और IOCL, तो सबसे पहले इनकी बात कर लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों ये तकरीबन 77 के लगभग जा सकता है, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर आपको एक रेजिस्टेंस देखने के लिए मिलेगा और फर्दर ये नीचे आएगा तब आप इसमें एक बाइंग कर सकते हैं। तो दोस्तों आपको यहाँ पर सिचुएशन समझ में आ रही होगी कि किस तरीके से ONGC काम कर रहा है। तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि इसकी अगर ऑप्शन चैन को अगर आप देखते हैं तो यहाँ पर आप सीधे तौर पर जान जाएंगे कि ये 75 के ऊपर दोस्तों निकल ही नहीं सकता, क्योंकि यहाँ पर आप देख सकते हैं कि तकरीबन 78 लाख से ज़्यादा का ओपन इंटरेस्ट क्रिएट है और दोस्तों तकरीबन 17 लाख से ज़्यादा की यहाँ पर आपको चेंज इन ओपन इंटरेस्ट में कॉल राइटिंग देखने के लिए मिलेगी, यानी कि दोस्तों यहाँ पर सीधे तौर पर एक मजबूत रेजिस्टेंस है 75 के स्ट्राइक पर। तो दोस्तों यहाँ पर ONGC का ऊपर जाना बिल्कुल नामुमकिन है। वहीं दोस्तों हम बात करेंगे IOCL के बारे में। तो दोस्तों IOCL में अगर आप देखेंगे तो अपने देखिएगा दोस्तों अपना जहां इसने सपोर्ट बनाया था तकरीबन 71 के पास, वहां देख सकते हैं आप दोस्तों लगातार दोनों बार हमको यहाँ पर बाइंग देखने के लिए मिल रही है, जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। उसके बाद दोस्तों तकरीबन इसने अपना ये जो ऊपर की रेजिस्टेंस ट्रेंड लाइन थी उसको तोड़ दिया है और दोस्तों यहाँ पर एक ब्रेकआउट देखने के लिए मिल चुका है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर अगर ये 90 के ऊपर निकलेगा तभी दोस्तों इसमें तेजी आएगी, अदरवाइज फिर से आपको इसमें गिरावट देखने के लिए मिलेगी। और इस चीज़ को दोस्तों आप जाकर देख सकते हैं ऑप्शन चैन पर, क्योंकि यहाँ पर 90 के स्ट्राइक पर आप देख सकते हैं तकरीबन 42 लाख से ज़्यादा का ओपन इंटरेस्ट पहले से क्रिएट है, जहां पर लास्ट ट्रेडिंग सेशन पर तकरीबन 7 लाख से ज़्यादा की चेंज इन ओपन इंटरेस्ट में आपको कॉल राइटिंग देखने के लिए मिलेगी। तो दोस्तों आप यहां पर सिचुएशन को समझ सकते हैं कि दोनों ही स्टॉक के अंदर आपको कोई खास तेजी देखने के लिए नहीं मिलेगी। लेकिन दोस्तों CDSL की अगर हम बात करते हैं तो दोस्तों CDSL में अगर आप सीधे तौर पर देखेंगे तो यहाँ पर दोस्तों ये अपने ट्रायंगल पैटर्न में एक ब्रेकआउट पहले ही दिखा चुका है और दोस्तों आप इसको प्ले कर सकते हैं तकरीबन 550 के टारगेट के लिए।
क्योंकि दोस्तों आप देख सकते हैं कि काफ़ी लंबे समय से इसमें एक अच्छी खासी तेजी बनती हुई हमको दिखाई दी और तकरीबन दोस्तों 500 के पास आने के बाद इसने एक ट्रायंगल बनाया जो कि आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलेगा और उसका इसमें एक ब्रेकआउट भी आ चुका है। यानी कि आप इसको दोस्तों तकरीबन 500 के ऊपर बाय कर सकते हैं और आपको टारगेट देखने के लिए लगभग इसमें 550 और 584 के लगभग आपको यहाँ टारगेट देखने के लिए मिलेंगे। तो दोस्तों आप इस तरीके से तीनों ही स्टॉक के अंदर अपने लिए जगह बना सकते हैं और पैसा बना सकते हैं। तो चलिए दोस्तों इसी के साथ मैं वीडियो को यहीं पे खत्म करता हूँ। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और बने बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। Thank you.